प्रिय छात्रों, आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे वास्तविक संख्याओं के बारे में कि ये होती क्या हैं और इनके प्रकार कौन-कौन से होते हैं। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि प्राकृत संख्याएं, पूर्ण संख्याएं और पूर्णांक संख्याएं क्या होती हैं और इनको संख्या रेखा पर किस तरह से प्रदर्शित किया जाता है। अब आज हम पढ़ते हैं कि वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं। इसको हम अंग्रेजी में real numbers कहते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या होती हैं वास्तविक संख्याएं। यहाँ पर जो लिखा हुआ है पहले मैं आपको उसको बता देता हूँ, फिर विस्तार से समझाऊंगा। सभी परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के समुच्चय को वास्तविक संख्या कहते हैं। कहने का आशय यह है कि वास्तविक संख्याओं में परिमेय संख्याओं को भी शामिल किया जाता है और अपरिमेय संख्याओं को भी शामिल किया जाता है। ठीक है, और इन्हें आर से व्यक्त किया जाता है। किन्हें आर से व्यक्त किया जाता है? वास्तविक संख्याओं को। अब यहाँ पर हमने देखा कि वास्तविक संख्याओं में परिमेय और अपरिमेय दोनों प्रकार की संख्याएं आती हैं। तो इसका आशय यह है कि वास्तविक संख्याएं या तो परिमेय होंगी या अपरिमेय होंगी। क्या होंगी? या तो परिमेय होंगी या फिर अपरिमेय होंगी। हम कह सकते हैं कि वास्तविक संख्याओं के दो प्रकार होते हैं, परिमेय संख्याएं और अपरिमेय संख्याएं। परिमेय संख्याएं जिनको हम अंग्रेजी में rational numbers कहते हैं और अपरिमेय संख्याएं जिनको अंग्रेजी में हम irrational numbers कहते हैं। अब इन दोनों को हम विस्तार से देखेंगे। सबसे पहले आता है परिमेय संख्याएं। इसमें हमें परिमेय संख्याओं के अंतर्गत परिमेय शब्द को समझना बहुत जरूरी है। यदि हम परिमेय शब्द का अर्थ समझ गए तो परिमेय संख्याओं को समझना हमारे लिए आसान हो जाएगा। ठीक है, अभी मैं आपको इसके बारे में विस्तार से बताऊंगा परिमेय का आशय। यहाँ जो लिखा है हम उसको देखते हैं। शब्द Rational की व्युत्पत्ति, किसकी व्युत्पत्ति? Rational, यानी कि ये परिमेय की व्युत्पत्ति अंग्रेजी शब्द रेशियो से हुई है। किससे हुई है? रेशियो से हुई है। और इसका आशय है अनुपात। क्या आशय है इसका? अनुपात। ठीक है, रेशियो का आशय है अनुपात। अब देखिए क्या होता है, परिमेय संख्याओं को हम p बटे q के रूप में व्यक्त करते हैं और इसी को हम p रेशियो q के रूप में भी लिखते हैं लिखते हैं। इसलिए यहाँ पर रेशियो से ये Rational शब्द बना हुआ है। और हम परिमेय संख्याओं को Q से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं? Q से प्रदर्शित करते हैं। ये Q शब्द जो है क्वोशेंट से लिया गया है। किससे लिया गया है? क्वोशेंट से लिया गया है। अब परिमेय संख्याओं की परिभाषा की यदि हम बात करें तो हम कहते हैं कि जब हम किसी संख्या को p बटे q के रूप में लिख सकते हैं जहां q बराबर ना हो शून्य के, यानी कि हम किसी संख्या को p बटे q के रूप में तो लिखें लेकिन ये q का मान शून्य के बराबर ना हो, तो वह संख्या परिमेय संख्या कहलाती है। क्या कहलाती है? परिमेय संख्या कहलाती है। आगे देखते हैं। अब मैंने आपको बताया कि किसी संख्या को जब p बटे q के रूप में हम प्रदर्शित कर सकें तो उसको परिमेय संख्या कहते हैं। शर्त यह है कि q का मान शून्य नहीं होना चाहिए। यहाँ इस बात पर विशेष ध्यान देना अति आवश्यक है कि q का मान शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए। इसका कारण क्या है? इसका कारण यह है कि किसी संख्या को शून्य से भाग देना संभव नहीं है। अब कोई संख्या p बटे q तो है, क्या है? P बटे q है, लेकिन p बटे q वो जो संख्या है ये परिमेय संख्या कब होगी? इसके लिए कौन सी शर्त आवश्यक है? पहली शर्त तो थी कि q बराबर शून्य नहीं होना चाहिए। अब देखते हैं और कौन-कौन सी बातें हैं जिनके कारण जो है p बटे q एक परिमेय संख्या होगी। देखिए, ध्यान दीजिए, जब हम p बटे q करें अर्थात p में q का भाग दें तो p में q का, p में q का या तो पूरा पूरा भाग चला जाएगा, यानी कि शांत दशमलव प्राप्त होगा, अर्थात शून्य कहीं ना कहीं अंत में हमें प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। या फिर भागफल में दशमलव प्रसार शांत आवर्ती होगा। कैसा होगा? शांत आवर्ती होगा। इसको और विस्तार से मैं अभी बताता हूं आपको, पहले देख लीजिए। शांत दशमलव वह होता है जिसमें अंत में शून्य आता है। शांत दशमलव क्या होता है? जिसमें अंत में शून्य आता है। और जब हम किसी p को q से भाग देते हैं, p को q से भाग देते हैं यानी कि अंश को हर से भाग देते हैं, जैसे ये p बटे q है, ये अंश ये हर, तो p को q से भाग देते हैं तो हमें भागफल जो है तीन रूपों में प्राप्त हो सकता है। कितने रूपों में प्राप्त हो सकता है? तीन रूपों में। देखिए, पहला है शांत दशमलव के रूप में, दूसरा अशांत आवर्ती दशमलव के रूप में, और तीसरा है अशांत अनावर्ती दशमलव के रूप में। यहाँ अशांत होना चाहिए, अशांत अनावर्ती दशमलव के रूप में। तो हम जब किसी संख्या को किसी दूसरी संख्या से भाग देते हैं, यानी कि p को q से भाग देते हैं, तो हमें भागफल तीन रूपों में प्राप्त होता है। ये तीन रूप यहाँ पर लिखे हुए हैं। देखिए, पहला उदाहरण लेते हैं, चार बटे पाँच। चार को जब हम पाँच से भाग देते हैं तो हमें शून्य दशमलव आठ शून्य प्राप्त होता है, यानी कि अंत में हमें शून्य प्राप्त हो गया और इसके बाद भाग देना संभव नहीं है।
आशय यह है कि यहाँ पर ये शांति की स्थिति प्राप्त हो जाती है, हमें आगे कोई प्रक्रिया नहीं करनी पड़ती, इसलिए इस स्थिति को कहते हैं हम शांत दशमलव। क्या कहते हैं? शांत दशमलव। एक और उदाहरण लेते हैं, बीस बटे दस यदि हम करेंगे तो इसमें बीस में दस का पूरा पूरा भाग चला जाएगा और दो प्राप्त होगा, ठीक है, और दशमलव शून्य। तो यहाँ पर शांत दशमलव की स्थिति निर्मित हो रही है। दूसरा उदाहरण लेते हैं, अशांत आवर्ती दशमलव का रूप। कौन सा? अशांत आवर्ती दशमलव का रूप। देखिए क्या होता है, एक यहाँ पर उदाहरण लिखा हुआ है छः बटे सात, छः बटे सात। छः में सात का जब हम भाग देते हैं तो ये हमें प्रतिरूप प्राप्त होता है, पैटर्न प्राप्त होता है। देखिए दशमलव आठ पाँच सात एक चार दो, आठ पाँच सात एक चार दो, आठ पाँच सात एक। हम देखते हैं कि दशमलव के बाद आठ पाँच सात एक चार दो के बाद फिर से यही क्रम फिर से प्रारंभ हो जाता है, ये क्रम निरंतर चलता रहता है और ये क्रम निरंतर चल रहा है, मतलब ये अशांत है और आवर्ती है। आवर्ती मतलब क्या है? एक के बाद ही इसकी पुनरावृत्ति, अशांत है और आवर्ती है, तो इसको कहते हैं अशांत आवर्ती। और जब ऐसी स्थिति होती है तो हम इस तरह से लिख देते हैं, जैसे दशमलव आठ पाँच सात एक चार दो, और इसके ऊपर हम एक बार का चिन्ह लगा देते हैं। क्या चिन्ह लगा देते हैं? बार का चिन्ह लगा देते हैं। ये एक डंडे की तरह होता है, रेखाखंड होता है, तो इसको लगा देते हैं। इससे हम ये समझते हैं कि बार बार ये अंकों का समूह आ रहा है। दूसरा उदाहरण लेते हैं चार बटे नौ। चार बटे नौ का मान दशमलव चार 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 है, तो ये भी अशांत आवर्ती है, इसको हम दशमलव चार बार के रूप में लिखते हैं। तीसरा उदाहरण है ग्यारह बटे सात, एक दशमलव पाँच सात एक चार दो, आठ पाँच सात एक चार दो, आठ पाँच, इस तरह से एक दशमलव के बाद पाँच सात एक चार दो आठ की इसमें आवृत्ति हो रही है, हो रही है, तो ये भी इस तरह से अशांत आवर्ती है। ठीक है, अब देखिए क्या होता है जब ये दो स्थितियां निर्मित हों। कौन-कौन सी स्थितियां? P बट्टे Q करने पर, अर्थात P में Q का भाग देने पर यदि ये दो स्थितियां प्राप्त होती हैं, यानी भागफल हमें या तो शांत दशमलव के रूप में प्राप्त हो या फिर अशांत आवर्ती दशमलव के रूप में प्राप्त हो, तब हम कह सकते हैं कि P बटे Q एक परिमेय संख्या है। क्या है? परिमेय संख्या है। दो स्थितियां प्राप्त हों तब। अब मान लेते हैं कि हमें तीसरी स्थिति प्राप्त होती है। कौन सी स्थिति प्राप्त होती है? अशांत अनावर्ती दशमलव के रूप की स्थिति। इसको उदाहरण से देखते हैं।
वर्गमूल दो का मान देखिए, एक दशमलव चार एक चार दो एक तीन पाँच छः दो तीन सात तीन, इस तरह से आगे तक। हम देखते हैं कि हमें जिस तरह से प्रतिरूप ऊपर प्राप्त हो रहा था, छः बटे सात या चार बटे नौ वाली स्थिति में प्राप्त हो रहा था, वैसा प्रतिरूप यहाँ पर प्राप्त नहीं होता और दशमलव के बाद की संख्याएँ अनिश्चित रूप से आती हैं। इसमें किसी भी तरह का प्रतिरूप पुनरावृत्ति का प्राप्त नहीं होता। तो अब ऐसा प्रतिरूप हमें प्राप्त नहीं हो रहा तो ये अशांत अनावर्ती दशमलव कहलाएगा। क्या कहलाएगा? अशांत अनावर्ती दशमलव। अशांत का आशय क्या है? ये शांत नहीं हो रहा, यानी कि स्थिर नहीं हो रहा है। अनावर्ती का आशय क्या? कि इसमें किसी भी तरह से आवर्ती क्रिया नहीं हो रही है, यानी कि कोई भी अंक या अंक समूह बार बार नहीं आ रहा है, उसकी पुनरावृत्ति नहीं हो रही है, इसलिए इसको हम कहते हैं अशांत अनावर्ती। यही स्थिति पाई में होती है। पाई का मान लगभग बाईस बटे सात होता है और इसका मान तीन दशमलव एक चार एक पाँच नौ दो छः पाँच और इस तरह से आगे ये अंक बढ़ते जाते हैं। ये भी अशांत अनावर्ती दशमलव है। तो जब अशांत अनावर्ती दशमलव की स्थिति बनती है तब संख्या अपरिमेय है, हम ऐसा कहते हैं। क्या कहते हैं? संख्या अपरिमेय है। तो तीन स्थितियां थीं। पहली स्थिति क्या थी? शांत दशमलव के रूप में स्थिति बन रही थी और अशांत आवर्ती दशमलव के रूप में जब स्थिति बन रही थी तो इस स्थिति में जो संख्या थी वो परिमेय संख्या थी, ठीक है। और जब तीसरी स्थिति आती है अशांत अनावर्ती दशमलव के रूप की, तो वो कहलाती है कौन सी संख्या? aparimeya sankhya. आप यहाँ ध्यान दीजिए कि वर्गमूल दो और पाई aparimeya संख्याएं हैं। कई परीक्षाओं में पूछा जाता है कि पाई संख्या है, कैसी संख्या है, आपको याद रखना है कि ये aparimeya sankhya है। आगे देखते हैं। अभी मैंने जो आपको बताया अपरिमेय संख्याओं की स्थिति कि यहाँ पर अशांत अनावर्ती की स्थिति बनती है, उसको थोड़ा और शब्दों के रूप में मैं आपको बता देता हूँ। aparimeya संख्याएं, संख्या रेखा पर ऐसी भी संख्याएं हैं जो परिमेय संख्याएं नहीं होती, है ना, परिमेय के अलावा और भी संख्याएं होती हैं। ऐसी संख्याएं जिन्हें हम p बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, aparimeya संख्याएं कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? aparimeya संख्याएं कहलाती हैं। और यहाँ पर भी q जीरो के बराबर नहीं होता। अब देखिए, हम अपरिमेय संख्याओं को p बटे क्यू के रूप में क्यों नहीं लिख सकते, क्या कारण है? जब हम p बटे क्यू करते हैं तो इसका जो भागफल प्राप्त होता है उसमें दशमलव के बाद अशांत अनावर्ती रूप से अंक बढ़ते जाते हैं, तो हम इसको किसी सीमा में नहीं बांध सकते। सीमा में नहीं बांध सकते कहना का आशय क्या है कि इसको हम p बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, और इसीलिए कहते हैं कि कोई संख्या p बटे क्यू के रूप में जब नहीं लिखी जा सकती तो वो aparimeya sankhya कहलाती है। जैसे पाई यानी बाईस बटे सात इसको हम इसकी वैल्यू जब ज्ञात करेंगे, है ना, तो ये जो वैल्यू प्राप्त होगी यानी कि इसका जो मान प्राप्त होगा, हम इसको p बटे q के रूप में नहीं लिख सकते, इसलिए ये अपरिमेय संख्या है। अपरिमेय मतलब जो परिमेय नहीं है। यहाँ पर जो मैंने आपको बताया वो लिखा हुआ है। परिमेय संख्याओं के अंतर्गत सभी प्राकृत संख्याएं भी आती हैं, पूर्ण संख्याएं भी आती हैं और पूर्णांक संख्याएं भी आती हैं। ये धनात्मक संख्या है, ये शून्य है, ये ऋणात्मक संख्या है। सभी परिमेय संख्याओं के अंतर्गत आती हैं क्योंकि हम इनको बटे एक के रूप में लिख सकते हैं। जैसे शून्य को देखें हम तो शून्य बटे एक, चार की बात करें तो चार बटे एक। यदि हम ऋण ग्यारह की बात करें तो ऋण ग्यारह बराबर ऋण ग्यारह बटे एक। इस तरह से हम इनको सभी को परिमेय संख्या के रूप में या p बटे q के रूप में लिख पा रहे हैं। और आप देख रहे हैं कि यहाँ पर q यानी कि हर जो है कभी भी शून्य के बराबर नहीं होता, इसीलिए ये सभी परिमेय संख्याएं होती हैं। यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि प्रत्येक प्राकृत संख्या एक परिमेय संख्या होती है, प्रत्येक पूर्ण संख्या भी एक परिमेय संख्या होती है। क्या होती है? संख्या होती है। और प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या होती है। अर्थात प्राकृत संख्या हो, चाहे पूर्ण संख्या हो, चाहे पूर्णांक संख्या हो, सभी एक परिमेय संख्या होती हैं। तो छात्रों, मैंने आज आपको परिमेय संख्याओं और अपरिमेय संख्याओं से अवगत कराया। दोनों मिलकर वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं। और आगे के वीडियो में मैं आपको इनका यानी कि परिमेय संख्याओं का और अपरिमेय संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण करके बताऊंगा। वंदे मातरम।